Hello friends, ये मैंने पुरानी साड़ी की लंबी लंबी पट्टियाँ ली है। इस पट्टी की चौड़ाई ली है मैंने लगभग छः इंच। तीन पट्टियाँ ली है मैंने। जो येलो वाली पट्टी है इसकी चौड़ाई ली है मैंने छः इंच और रेड वाली है इसकी लिए मैंने पाँच इंच। तो ये देखो येलो है, इसको हम इस तरीके से देखो रेड और येलो को साथ में जॉइंट करेंगे। यहाँ पे एक साथ में लेते हुए हम एक राउंड लेंगे दो फिंगर के ऊपर। फिर हमें जो रेड वाली पट्टी है हमारी, इसके दूसरे सिरे पे हम सेफ्टी पिन को अटैच करेंगे इस तरीके से। तो यहाँ पे देखो फ्रेंड्स, मैंने सेफ्टी पिन को अटैच कर लिया है। अब हम जो रेड वाली पट्टी है उससे गुंथाई करेंगे येलो वाली का सपोर्ट करते हुए। इस तरीके से इसके अंदर से निकालेंगे फ्रेंड्स हमें, और ऐसे हमें जो येलो वाली पट्टी है इसका सपोर्ट करते हुए रेड वाली पट्टी से हमें एक गुंथाई करनी है। एक रिंग के आकार में इसको हमें गूंथना है। इस तरीके से हम फ्रेंड्स इसके ऊपर नोट्स लगाएंगे। तो फ्रेंड्स अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और पास में जो बेल आइकन है उसे भी आप प्रेस कर लें ताकि हर रोज़ जो नए वीडियो का अपडेट है फ्रेंड्स वो सबसे पहले आपको मिलता रहे। तो फ्रेंड्स ये देखो इस तरीके से जो फर्स्ट राउंड था उसको मैंने यहाँ तक गूंथ लिया है। ये देखो इसको मैंने जो फर्स्ट राउंड को यहाँ तक कंप्लीट कर लिया है। अब हमें सेकंड राउंड कैसे लेना है फ्रेंड्स, देखो इसी येलो का सपोर्ट करते हुए हर एक फंदे के अंदर से हमें फ्रेंड्स दो दो फंदे निकालने हैं। सेकंड राउंड लेंगे और एक फंदे के अंदर से हम दो दो फंदे निकालते हुए हम सेकंड राउंड को कंप्लीट करेंगे। तो फ्रेंड्स आप वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देखें, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। तो ये देखो फ्रेंड्स इस तरीके से मैंने सेकंड राउंड कंप्लीट कर लिया है और नेक्स्ट भी कंप्लीट कर लिया है। इसमें मैंने दो दो फंदे निकाले हैं तीसरे राउंड में और सेकंड में भी। तो इस तरीके से अब यहाँ पे हम रेड वाली पट्टी को जॉइंट कर लेते हैं, सुई की सहायता से सी लेते हैं। यहाँ से हम धागे को कट ले, कर लेंगे। अब देखो फ्रेंड्स हमें क्या करना है, सिर्फ हमें रेड वाली पट्टी से ही इसकी गुंथाई करनी है। येलो का जो येलो वाली पट्टी है इसका हमें सपोर्ट करते हुए इस तरीके से देखो फ्रेंड्स, जो मैंने पहले एक दो फंदों के अंदर से निकाले थे, एक फंदे के अंदर दो दो फंदे निकाले हैं, उसी के अंदर से हमें फिर से दो दो फंदे निकालते हुए हम यहाँ तक इसको कंप्लीट करेंगे। अब फ्रेंड्स हमें क्या करना है, इस फंदे को देखो इसके अंदर से हमें एक फंदा निकालना है, पास वाले में एक फंदा निकालना है जहाँ पे मैंने निकाला नहीं है, और नेक्स्ट वाले में जहाँ पे मैंने दो फंदे निकाले हैं उसके अंदर से हमें दो ही फंदे निकालने हैं। और जो सीधा मैंने इसके ऊपर से लिया है वहाँ पे हम एक फंदा निकालेंगे इस तरीके से। तो ऐसे फ्रेंड्स हम इस राउंड को कंप्लीट करेंगे।
ये देखो यहाँ तक मैंने गूंथते गूंथते इसको काफ़ी कंप्लीट कर लिया है। देखो एक फंदा निकाला इस तरीके से। इसी तरीके से फ्रेंड्स आपको जितना ही बड़ा पायदान बनाना है तो उसके हिसाब से फ्रेंड्स आप इसकी गुंथाई करते रहें। देखो का एक राउंड तो हमें लेना है, इस तरीके से लेंगे। देखो एक फंदा निकालेंगे एक के अंदर से, नेक्स्ट दो सेकंड राउंड लेंगे उसके अंदर से हमें एक को छोड़ना है, एक फंदे के अंदर से हम एक फंदा, जो देखो अब इस राउंड में मैं निकाल रही हूँ एक फंदे के अंदर से, और अगला राउंड लूँगी उसके अंदर से निकालूँगी नहीं, जो एक फंदा मैंने निकाला है। इस तरीके से फ्रेंड्स हम इस पूरे पायदान को बनाकर तैयार करेंगे। देखो कितना खूबसूरत लग रहा है बनाने के बाद में, और बिल्कुल ही कम समय में फ्रेंड्स ये बनकर तैयार हो जाता है। तो फ्रेंड्स आप इसे एक बार ज़रूर बना के देखिएगा, अगर आपके पास में भी पुरानी साड़ी या पुरानी चुन्नी पड़ी है तो उससे। देखो फ्रेंड्स हमें क्या करना है, एक राउंड तो हम लेंगे, जहाँ पे मैंने दो दो फंदे निकाले हैं वहाँ सब पे दो दो फंदे निकालने हैं। दूसरा राउंड हम लेंगे तो जहाँ पे मैंने दो दो फंदे निकाले हैं वहाँ तो हमें दो निकालने ही हैं, जहाँ पे मैंने बीच में स्पेस छोड़ा है वहाँ पे हम एक फंदा निकालेंगे। इस तरीके से हम एक फंदा निकालेंगे। ऐसे ही हमें जितना बड़ा पायदान बनाना है उसके हिसाब से फ्रेंड्स हम इसको बनाकर तैयार करेंगे। तो ये देखो फ्रेंड्स इसके साथ ही मैंने अपना पूरा doormat बनाकर तैयार कर लिया है। देखो कितना ही सुंदर लग रहा है और बनाने में कितना ही आसान है। ना हमें सिलाई मशीन की ज़रूरत पड़ रही है और ना करोसिए की, ना सिलाई की। सिर्फ सेफ्टी पिन और पुरानी साड़ी से हम ये सुंदर सा doormat बना सकते हैं। Bye friends, thank you, thank you for watching.